नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल भी पढ़ा। हाँ दोस्तों, जो देखा वो सच है, जो पढ़ा वो सच है। हाँ दोस्तों, murgi palan के व्यवसाय में सबसे बड़ी दिक्कत आती है दोस्तों मुर्गियों पर आने वाली बीमारियों के कारण। दोस्तों मैंने कितने फार्म देखे हैं कि जहां पर जो है दोस्तों बीमारियां आने के बाद बहुत सारी दिक्कतें आती है, लेकिन दोस्तों बीमारी आने से पहले हम कोई भी प्रिकॉशन नहीं ले पाते हैं। बीमारी आने से पहले हम कुछ भी सोच विचार नहीं करते हैं। ऐसे में हमारे फार्म पर आने वाली बीमारियों को हम रोकने में कामयाब नहीं हो पाते हैं। ऐसे में फिर आपको अगर बीमारी आने से पहले, आने के बाद सचेत करने वाला कोई व्यक्ति मिल जाए तो कैसा रहेगा। बहुत सारे मेरे जो व्यूअर्स हैं, मुर्गी पालक भाई, मुझसे कॉल करके पूछते हैं, कहते हैं कि सर हम बहुत सारी कोशिशें करते हैं लेकिन हमारे एरिया में डॉक्टर नहीं मिल पाता है। कोई कोई कॉल करके कहता है कि सर हमारा डॉक्टर मिल तो गया है लेकिन वो एक्सपर्ट नहीं है। कोई कहता है कि हमारे एरिया के डॉक्टर को जब हम पूछते हैं तो वो चार से लेकर आठ दिन तक तो कुछ बताता ही नहीं है। बहुत मिन्नतें करने के बाद वो फार्म पर पहुंचता है और उसके बाद जब वो फार्म पर पहुंचता है तो उसको दिखाने के लिए मुर्गी ही जीवित नहीं रह पाती, लेकिन आने जाने का खर्चा तो देना ही पड़ता है। और इसी कारणवश दोस्तों वहां पर हमें हर मुर्गी, हर चूजा बचाने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है। मुझे बताइए, कभी-कभी एक या दो मुर्गियां बीमार गिरने के बाद हम क्या डॉक्टर को बुला सकते हैं? नहीं, क्योंकि मुर्गियों की कीमत से ज्यादा तो डॉक्टर की फीस ही होती है। फिर ऐसे में करे तो क्या करे, करे तो कैसे करे? और डॉक्टर भी हर विजिटिंग फीस पांच सौ से लेके हजार लेता है। एक तो आता ही नहीं है, आता है तो इतना लेता है और लेता है तो दोस्तों बाद में आता नहीं है। ऐसे में फिर एक दिन का एडवाइस लेने के लिए हजार हजार रुपए लगेंगे। तो मुझे बताइए कि आप कैसे कामयाब हो पाएंगे। इसीलिए दोस्तों आपकी समस्या का बेहतरीन सॉल्यूशन मैंने सोचकर निकाला है। यह सॉल्यूशन जब मैं आपके सामने पेश करूंगा तो मेरा जी भी दोस्तों वहां पर गदगद हो जाएगा, क्योंकि इसके माध्यम से सौ प्रतिशत मेरे हर मुर्गी पालक भाई की हर समस्या का समाधान मैं देने में सक्षम हो जाऊंगा। क्या आपको भी आपके फार्म पर आने वाली बीमारी आने से पहले रोकनी है? क्या आपको भी आपके फार्म पर आने वाली बीमारियों को आने के बाद तुरंत सेवा सुविधा चाहिए? क्या आपको यहां पर बीमारी को पहचानने की तरकीब चाहिए? क्या आपको सही समय पर टीकाकरण करना है चूजों और मुर्गियों का? क्या आपको सर्दियों में, गर्मियों में, बरसात में मुर्गियों पर आने वाली बीमारियों का आने से पहले और आने के बाद पूरी जानकारी चाहिए?
दोस्तों आपके लिए यह संकल्पना जब पेश करने जा रहा हूं तो दोस्तों इतना मुझे यहां पर आनंद महसूस हो रहा है, जिसके कारणवश दोस्तों आपकी हर समस्या समाप्त हो जाएगी और आपके फार्म की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो मुझ पर आ जाएगी। दोस्तों मेरे कंधे आपके फार्म की हर दिक्कतों को उठाने के लिए तैयार है, लेकिन इसके लिए फैमिली डॉक्टर संकल्पना क्या है समझना पड़ेगा। एक बार अगर आप समझ गए तो समझिए कि आपके murgi palan के व्यवसाय का, आपके murgi palan के फार्म का वहां पर लाइफ नहीं तो दोस्तों लक ही चेंज हो गया। और जिन्हें लाखों का मुनाफा कमाना है, जिन्हें अपना फार्म 50 मुर्गियों से आगे बढ़ाना है, जिन्हें बड़ा फार्म बड़ा सपना पूरा करना है, उनके लिए संकल्पना लेकर आया हूं। दोस्तों वो वयस्क आबादी का सदस्य हो सकता है, या वह बेरोजगार युवा या युवती हो सकती है, या दिव्यांग विकलांग व्यक्ति भी हो सकता है। आपकी उम्र 15-20 साल से लेकर 80-85 साल तक हो, लेकिन आपके मन में जुनून हो, आपको कुछ कर गुजरने की चाह हो, तो दोस्तों राह मैं दिखाऊंगा और राह के साथ आने वाली हर दिक्कतों को मैं दूर करूंगा। इसलिए देख लीजिए फैमिली डॉक्टर संकल्पना को आखिर तक 100% पसंद तो आने ही वाली है। इसीलिए फटाफट अभी से ही लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों के पास कृपया करके इस वीडियो को भेज दीजिए, क्योंकि दोस्तों जब बीमारी आती है तो मेरा मुर्गी पालक भाई रोटी का एक भी निवाला वहां पर खा नहीं पाता है, क्योंकि दोस्तों मुर्गी की जो आखिरी घटिकाएं होती है उसमें उसकी होने वाली तकलीफ उससे देखी नहीं जाती है। हर तकलीफ का समाधान है दोस्तों यह वीडियो, इसलिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करके लिंक शेयर कर दीजिए। और आपको यहां पर आपके फार्म का वास्ता है दोस्तों कि कृपया पांच पांच व्यक्तियों तक इस वीडियो को शेयर करिए, क्योंकि मुझे भारतवर्ष में जितनी समस्याएं murgi palan के फार्म की उन सभी को जड़ से समाप्त करना है और इसकी शुरुआत है दोस्तों फैमिली डॉक्टर यह संकल्पना। इसलिए अपने गिने चुने पांच दोस्तों तक और पांच व्हाट्सएप ग्रुप पर यह दोस्तों वीडियो कृपया भेज दीजिए। रहा होगा आपका Subscribe करना, तो आप सभी किसान भाइयों से, मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहता हूं। क्या आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हैं? अगर हाँ तो कृपया आपसे विनती है Subscribe कर लीजिए। Subscribe करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा।
तो देखिए दोस्तों, फैमिली डॉक्टर यह संकल्पना क्यों मेरे मन में आई, दिमाग में आई, ये पहले आपको बतलाता हूं दोस्तों। उसके बाद हम फैमिली डॉक्टर संकल्पना क्या है और इससे आप किस तरह से जुड़ सकते हैं मैं बताऊंगा। दोस्तों आपकी जो समस्या आई है उनसे ही मैंने ये सॉल्यूशन ढूंढ कर निकाला है दोस्तों कि आपकी समस्या क्या थी। सर हमें सही समय पर डॉक्टर मिल नहीं पाता है, सर हम पहाड़ी एरिया में रहते हैं, वहाँ पर डॉक्टर की सुविधाएं नहीं होती है, सर हमारे यहाँ पर डॉक्टर स्पेशलिस्ट कोई है ही नहीं। किसी की समस्या है कि सर हमारे यहाँ से 50 किलोमीटर दूर डॉक्टर का बसेरा है, हम जब वहाँ पर जाते हैं तो वो कॉल करने के बाद एक तो फ़ोन नहीं उठाता है, बहुत दिनों के बाद उठाता है तो बोलता नहीं है, बोलता है तो कहता है कि आऊँगा, और जब सभी बातें ख़त्म हो जाती है, फार्म डिस्ट्रॉय हो जाता है तो वहाँ पर वो पहुँच जाता है। ऐसे में दोस्तों फैमिली डॉक्टर क्या है ये पहले समझ लीजिए। दोस्तों फैमिली डॉक्टर एक ऐसी संकल्पना है दोस्तों कि मैं इसे तो अद्भुत संकल्पना कहूंगा और गेम चेंजिंग संकल्पना है, murgi palan के व्यवसाय की दशा और दिशा बदलने वाली संकल्पना है। मुझे बताइए murgi palan के फार्म में सबसे बड़ी दिक्कत कौन सी आती है? दोस्तों सबसे बड़ी दिक्कत होती है मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां। दोस्तों क्या होता है कि अगर हमारे फार्म की मुर्गियां अगर नहीं मरेगी, उनका मॉर्टेलिटी रेट जीरो रहेगा, तो दोस्तों दुनिया का कोई भी व्यक्ति आंखें मूंद कर कह सकेगा कि आपके फार्म का मुनाफा दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस करेगा। फिर ऐसे में करे तो करे क्या? जब मैंने बहुत सोचा, बहुत विचार किया, तो मेरे मन में एक संकल्पना ऐसे ही बैठे बैठे आ गई कि जैसे इंसानों का एक फैमिली डॉक्टर हो सकता है, वैसे हमारी मुर्गियों का फैमिली डॉक्टर नहीं हो सकता है क्या? तो मुझे दूसरे ही क्षण पर वहां पर लगा नहीं हो सकता है। फिर मुझे लगा कि भारतवर्ष में फिर हर यहाँ फैमिली डॉक्टर जोड़ते बैठूंगा तो तकरीबन साढ़े सात सौ जिले हैं, कहाँ कहाँ पर हम फैमिली डॉक्टर जोड़ते बैठेंगे। कहीं दिक्कत है तो सॉल्यूशन करने के लिए डॉक्टर नहीं है, कहीं डॉक्टर है तो वहां पर वह पढ़ा लिखा नहीं है, यानी कि डॉक्टर पढ़ा लिखा नहीं, इसका मतलब क्या है कि वो एक्सपर्ट नहीं है। murgi palan के एक्सपर्ट डॉक्टर की संख्या उंगलियों पर गिनने जितनी, ये दिक्कतें हैं। फिर करे तो करे क्या? और कभी-कभी सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि मेरे मुर्गी पालक भाइयों के पास तो कभी-कभार मुर्गियां पाँच सौ हजार होगी, किसी के पास पचास है, सौ है, दो सौ है, उसमें से दो मुर्गियों को बीमारी आ गई, उनकी कीमत ही सात आठ सौ है और डॉक्टर आने के अगर हजार ले रहा है तो फिर ऐसे में मेरा मुर्गी पालक भाई उन मुर्गियों को मरने के लिए छोड़ दे या हजार रुपए देकर उनको बचा ले, ये सबसे बड़ी समस्या है दोस्तों। बहुत सोचने के बाद मेरे मन में यह विचार आया कि मैं एक murgi palan के बड़े फार्म से दस पंद्रह हजार रुपए मंथली लेने से अच्छा है कि थोड़ा बहुत स्टाइफंड लेते हुए, जो जहां पर हम कहते हैं कि एक ऐसी रकम कि जो रकम आपको देने में कुछ भी दिक्कत ना हो और मुझे लेने भी कुछ भी दिक्कत ना हो। फिर ऐसे में मैंने क्या सोल्यूशन निकाला कि ये हजार रुपए हर बार डॉक्टर को आप जो देते हैं तो वो आपको समाप्त करना होगा, लेकिन आपको डॉक्टर चाहिए कैसा कि जो आपको तीस दिन तक आने वाली हर दिक्कत को वहां पर दूर कर सके।
आपको डॉक्टर ऐसा चाहिए कि जो बरसात हो, सर्दी हो, गर्मी हो, वहां पर बीमारी आने से पहले बताए। आपको डॉक्टर ऐसा चाहिए कि जो बीमारी क्यों आती है ये बताए। आपको डॉक्टर ऐसा चाहिए कि बीमारी आने से पहले हमारे पास कौन सी मेडिसिन होनी चाहिए ये बताए। हमें ऐसा एक डॉक्टर चाहिए कि हमारी छोटी मोटी कोई भी समस्या का सोल्यूशन दे सके और हमें बार बार कॉल करने के बाद भी ज्यादा खर्चा ना लगे। तो ऐसी संकल्पना को लेकर मैंने एक यहाँ पर तरीका ढूंढ कर निकाला, जिसको मैंने नाम दिया है दोस्तों फैमिली डॉक्टर। यह फैमिली डॉक्टर सिर्फ और सिर्फ murgi palan के व्यवसाय के लिए है। इससे इतर ना आपको बकरी पालन कोई भी जानकारी नहीं मिलेगी, क्योंकि दोस्तों हम एक्सपर्ट हैं murgi palan के, हम यहाँ पर बकरी पालन में ध्यान नहीं देते, इसलिए आपको गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। तो फिर मैंने क्या किया, यहाँ पर murgi palan के लिए जो समस्या निकाली, इसके लिए मैंने 500 का फैमिली डॉक्टर का एक संकल्पना यहाँ पर जो है दोस्तों ढूंढ कर निकाली, जिसमें क्या है कि आपको 30 दिनों डॉक्टर बुलाने के लिए हर रोज का 1000 बोले तो 30,000 चले जाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको ही कमा कर दूंगा, आपका ही पैसा बचा कर दूंगा और उसमें से यहाँ पर 500 रुपए की मासिक शुल्क लूंगा। दोस्तों इसमें कैसा होगा कि आपको दोपहर 3 से लेकर 8 बजे तक पूरा मार्गदर्शन कॉलिंग के जरिए आप मुझको पूछ सकते हैं। दूसरी बात, आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में आगे चल के सम्मिलित किया जाएगा, जिसमें आप आपस में चैटिंग कर सकते हैं, जिसमें पूछ सकते हैं, यानी कि आपके सोल्यूशन आपको मुर्गी पालक भाइयों की तरह मिलेंगे। और तीसरी बात है कि मेरे लाइव सेशन भी आपको देखने को मिलेंगे, जिसके माध्यम से खुद आप डायरेक्टली मुझसे जुड़ सकोगे, बात कर सकोगे। ये फैमिली डॉक्टर संकल्पना कैसे होगी शुरू, ये देखिए। जैसे ही दोस्तों आपने यहाँ पर समझो अपना पूरा एड्रेस डाल दिया और आपने वहां पर 500 का स्क्रीनशॉट भेज दिया, तो वो, वो करने के लिए आपको पहले कॉल करना पड़ेगा 84 21 82 62 62 पर, उससे वहां पर बातचीत कर लीजिए मुझसे, मैं आपको पूरी विधि बताऊंगा, उसके बाद आप जुड़ सकते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या किया कि चलो आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया सर, तो वहां पर क्या है कि दूसरे ही पल से आपकी सभी दिक्कतें मेरी हो जाएंगी, आपके फार्म की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी हो जाएगी। उसके बाद आपको हर मौसम को आने से पहले क्या करना है, मौसम का, मौसम में कौन कौन सी बीमारियां आ सकती है, यानी कि चलो सर्दियों का मौसम में क्या बीमारी आ सकती है, गर्मियों के मौसम में कौन सी आ सकती है, बरसात में कौन सी आ सकती है, इसकी जानकारी पहले ही दे दूंगा। उसके बाद बीमारी आने के बाद क्या करना है उसकी सटीक जानकारी दे दूंगा। उसके बाद मौसम जब बदलता है उसमें क्या करना है यह बताऊंगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो बीमारियां आपके फार्म पर आने वाली है या आने, आने की संभावना है वो क्यों आती है, कैसे आती है, इसकी पूरी जानकारी दूंगा। और आपका जो एक भी मुर्गी एक भी चूजा बीमार कर गया तो आप मुझके, मुझसे कॉल करके पूछ सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपकी दिक्कत मेरी हो जाएगी, आपकी समस्या मेरी हो जाएगी, आपका फार्म मेरा हो जाएगा। सिर्फ दिक्कतों के लिए, इनकम के लिए आपका फार्म आपका ही रहेगा, मेरा इसमें कोई भी दोस्तों इनकम का सोर्स नहीं होगा।
तो ऐसे से क्या होगा कि हमारा एक जुड़ाव होगा, जुड़ाव होगा तो इससे हम आगे बढ़ सकेंगे। एक बात बताइए, आपकी पचास सौ दो सौ मुर्गियां है, मुझे एक बात बताइए, आज आपने कॉल किया, कल कॉल किया, मैं जवाब दे दूंगा, मुझे वो दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों जिन्होंने पे, पेमेंट की है, जिनकी जिम्मेवारी मैंने उठाई है, उनको तो समय देना पड़ेगा। और एक बात बताइए, एक व्यक्ति कहाँ कहाँ बात करेगा। इसी वजह से दोस्तों आप बुरा मत सोचिए कि यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर जो है मासिक शुल्क के तौर पर ले रहा हूँ। दोस्तों समय का तकाजा यही कहता है कि दोस्तों हमें किसी को तो ध्यान देना पड़ता है। और आपको भी लगता है ना, मुझे कितने मेरे मुर्गी पालक भाई बोलते हैं कि सर मैं आपसे तो दो चार बार सलाह ले चुका है, मैं हर बार आपसे पूछता है, आप जवाब भी दे देते हो, लेकिन हमें हर बार फोन लगाने से पहले मन में सवाल आता है कि हमने तो कुछ भी पे आउट नहीं किया, फिर हमारे हम किस तरह से पूछ सके। लेकिन जब आप इस इस टोटल फैमिली डॉक्टर संकल्पना में जुड़ जाओगे तो आपके मन का एक जो है फैक्टर निकल जाएगा, क्योंकि आपने पेमेंट किया तो आपको लगता है नहीं मैं पूछ सकता हूं क्योंकि मैं हकदार हूं। इसीलिए दोस्तों हकदार बनना होगा तो फैमिली डॉक्टर के साथ जुड़ना होगा। हमारे घर में माँ बाबूजी होते हैं दोस्तों, माँ का माँ माता जी का काम होता है वहाँ पर जो है पूरा जो हमारा होता है फिर पकाना दोस्तों, यानी कि जो रोटियां सेकना हो या उसके साथ चावल को परोसना, पूरी बातें माता जी संभालती है। बाबूजी का काम होता है कमा कर देना। कभी बाबूजी नहीं बोलते कि मैं रोटी पकाऊंगा, कभी माता जी वहां पर नहीं कहते कि मैं वहां पर कमा कर लाऊंगी। फिर ऐसे में दोस्तों उनका वो जो होता है फैमिली रिलेशन, जिससे कि हमारा घर आगे बढ़ता है, ना किसी में दिक्कत होती है ना तकरार होता है। मन में मनमुटाव एक आध बार हो जाएगा, लेकिन दोस्तों जिसकी जिम्मेवारी जिसने उठाई तो घर बहुत शांति से आगे प्रोग्रेस कर पाता है। लेकिन दोस्तों आप क्या करोगे कि दिक्कतें आने के बाद कॉल करेंगे, दौड़ भागा दौड़ी करोगे, तो ऐसे से नहीं होता है। आपके फार्म की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है हम पर छोड़कर आप वहां पर मुक्त हो सकते हैं इनकम कमाने के लिए। और दोस्तों बातें कैसे होती है कि जब तक आप सही जिम्मेवारी का निर्वहन सही व्यक्ति के माध्यम से नहीं करोगे तब तक आप सफल नहीं हो पाओगे। इसके लिए फैमिली डॉक्टर संकल्पना है, बीमारी आने से पहले, आने के बाद, मुर, मुर्गियों का और चूजों का टीकाकरण, ये सभी बातें आपको वहां पर बताई जाएगी। और साथ ही में दोस्तों सिर्फ फैमिली डॉक्टर यह संकल्पना नहीं, तो कभी-कभी आपको यह भी बात पता चलनी चाहिए कि कौन से मौसम में कौन सा फीड देना चाहिए, कौन सा फीड क्यों देना चाहिए, सभी बातें जानकारी आपको लेने के लिए दोस्तों फैमिली डाइटिशियन की भी आवश्यकता लगेगी। आपके फार्म का 50% फीड का खर्चा घटा कर देने की जिम्मेवारी हमारी, आपके मुर्गियों का फीड का खर्चा हर दिन एक रुपए में एडजस्ट करने की जिम्मेवारी हमारी, लेकिन इसके लिए अलग से आपको कोई राशि देने की आवश्यकता नहीं। ये सभी बातें फैमिली डॉक्टर संकल्पना के तहत आएंगी। आगे चल के इंक्यूबेटर के माध्यम से चूजे निकालकर उनको बड़ा करना, बड़े करके उनको वहां पर अंडों पर लाना, लाने के बाद दोस्तों अंडे कभी कम देंगे, ज्यादा देंगे, कोई भी छोटी मोटी दिक्कत murgi palan के व्यवसाय की हो आप हमसे पूछ सकते हो। और जब यह कारवां बड़ा हो जाएगा तो दोस्तों आपकी मार्केटिंग की भी हमने यहाँ पर जो है दोस्तों मैनेजमेंट कर दिया। आगे चल के हमारी जो ऐप लॉन्च होगी उसमें आपको वहां पर जो है सम्मिलित किया जाएगा।
इनके लिए दोस्तों पाँच सौ रुपये की मासिक शुल्क मुझे तो लगता है कोई ज़्यादा फीस नहीं। एक दिन डॉक्टर बुलाने के साथ एक एडवाइस लेने के लिए हज़ार देने से अच्छा है कि तीस दिन तक फैमिली डॉक्टर घर पे रखेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आखिर में किसी पर जोर ज़बरदस्ती नहीं है दोस्तों। मेरा काम है कहना, मेरा काम है आपको बताना। आपको अच्छा लगा हाँ कहिए, ना ना लगा छोड़ दीजिए, ज़बरदस्ती किसी पर भी नहीं है। जिनको लगता है कि उनको फार्म बढ़ा करना है, जिनको लगता है कि मुझे आगे चल के लाखों का मुनाफा कमाना है, तो दोस्तों ऐसे व्यक्तियों की मेरे साथ मेरी गुजारिश है कि दोस्तों अंधेरे में तीर मत चलाइए और साथ ही में एक व्यक्ति का मार्ग प्रशस्त करने के लिए मार्गदर्शन के साथ ही आगे बढ़िए। मैं सेवाएं देने के लिए तैयार हूँ, अगर आपको सेवाएं लेनी है तो कोई दिक्कत नहीं। और दोस्तों आपका फैमिली डॉक्टर बनने के लिए मैं यहाँ पर सौ प्रतिशत तैयार हूँ। आपके फार्म की पूरी जिम्मेवारी मेरे कंधे पर उठाने के लिए मेरे कंधे भी सक्षम है, लेकिन आप जिम्मेवारी क्या मेरे ऊपर डालना चाहेंगे, सोचकर और समझकर दोस्तों यहाँ पर निर्णय लीजिए। और साथ ही में एक बात यहाँ पर आपको कहता हूँ और वीडियो की समाप्ति करता हूँ। दोस्तों अगर कमाना होता तो मैं बड़े बड़े फार्म के साथ जुड़कर दस हज़ार पंद्रह हज़ार हर माह उनसे फीस वसूल कर सकता था, लेकिन ऐसे दस पंद्रह बीस फार्म को जोड़कर मेरा क्या फ़ायदा है दोस्तों, क्योंकि मुझे पंद्रह व्यक्तियों तक पहुंचना होता तो मैं कब का पहुंच चुका होता दोस्तों। लेकिन मेरा उद्देश्य कमाना नहीं है दोस्तों, तो सिर्फ जमाना है और जमाने तक पहुंचने के लिए दोस्तों इस देसी क्रांति को मुझे घर घर तक पहुंचाना होगा। इसीलिए दोस्तों 142 करोड़ जनसंख्या तक अगर पहुंचना होगा तो मुझे किसी फार्म का पंद्रह हजार का वहां पर पेमेंट उठाकर उनके साथ जुड़कर मुझको रिजर्व नहीं होना है दोस्तों, उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन साइन नहीं करना है जिसके कि मैं वहां पर बंध जाऊं। इसीलिए दोस्तों मैं 142 करोड़ की आबादी के लिए खुला हूं, खुला रहूंगा और उनके लिए सेवा देता रहूंगा। इसके लिए दोस्तों मैंने छोटी सी ये संकल्पना आपके सामने पेश की, प्रस्तुत की, जिस संकल्पना में मैं भारतवर्ष के हर murgi palan के फार्म का मुर्गी का फैमिली डॉक्टर बनना चाहता हूं। मैं हर मुर्गी को यहाँ पर रोग बीमारी आने से पहले बचाना चाहता हूं। मुझे आपके फार्म को बड़ा बनाकर लाखों का मुनाफा कमाने के लायक बनाना है, लेकिन अगर आपको आपके सपनों को पूरा करना है तो आप 20 साल के हो या 80 साल के हो, आपके अंदर उम्मीद हो, जिद हो कुछ कर गुजरने की, तो दोस्तों मैं तैयार हूं आपकी जिद पूरी करने के लिए। आप मुझसे जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए संपर्क क्रमांक नोट कर लीजिए, चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ। अधिक जानकारी लेकर बातें समझकर अगर पूछताछ करनी है तो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आ जाइए, जुड़ जाइए। ऐसा अवसर, ऐसा समय अवधि बार बार नहीं आता है दोस्तों, क्योंकि एक मर्यादा से ऊपर व्यक्तियों की संख्या यहाँ पर प्रविष्ट हो गई तो मुझे भी वहां पर आगे से जो है मर्यादा का जो है निर्वहन करते हुए एक प्रवेश भी वहां पर निषिद्ध करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों जल्दी आइए, प्रवेश पाइए और अपने फार्म की जिम्मेवारी मुझ पर डाल के वहां पर हंसी खुशी अपना फार्म बड़ा कीजिए।
इस संकल्पना के साथ जुड़ने के लिए नंबर एक बार नोट कर लीजिए, 8421826262। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो, कैसी लगी ये संकल्पना फैमिली डॉक्टर की, जो आपके हर समस्या की 100% यहाँ पर जो है दोस्तों ट्रीटमेंट, इलाज या दोस्तों यहाँ पर सोल्यूशन है। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए आपका चहेता चैनल INDIAN MURGI PALAN। वीडियो पसंद आया होगा लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। उसके लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल आप कर सकते हो। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई, मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हैं तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के आप दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर लीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटे आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।